साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji. आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आप सभी का आपके ही चैनल पर। आज मैं आप सभी के लिए एक बहुत खूबसूरत साखी लेकर आई हूँ और साखी का शीर्षक है सच्चे रिश्ते। तो चलिए आज की साखी सुनते हैं। साध संगत जी, हवाई जहाज में बैठते ही पत्नी मोहिनी की आवाज़ किशोर जी के कानों में गूंजने लगी कि उस लड़की से ज़्यादा बात मत करना, हमें उस लड़की से कोई रिश्ता नहीं रखना है। जब हमारा बेटा ही नहीं रहा तो हम उस लड़की का क्या करेंगे? वैसे भी उसे नौकरी ही करनी है, वो वहीं पर रहकर करती रहेगी। हम अपना गुजारा जैसे तैसे कर लेंगे। मुझे वो लड़की पसंद नहीं है। उस लड़की ने हमसे हमारा अविनाश छीन लिया है। दिल्ली से बेंगलोर दो घंटे की फ्लाइट में अविनाश के सत्ताईस साल के जीवन तक की बस यादें ही आती रही और यादों के साथ आते रहे आंसू। अविनाश पच्चीस साल का था जब वो बेंगलोर में आया था एक मल्टीनेशनल कंपनी में काम करने के लिए, और उसके अगले ही साल अविनाश ने चांदनी से शादी कर ली। बेशक अविनाश ने अपने माता-पिता को बुलाया था और उसके माता-पिता सुबह की फ्लाइट से गए थे और रात की फ्लाइट से वापस आ गए थे। दिल पर पत्थर रख लिया था अविनाश के माता-पिता ने इकलौते बेटे के ऐसा करने से। अविनाश शुरू से ही जिद्दी था। अविनाश अपनी शादी के बाद बस एक बार अपनी पत्नी को लेकर अपने माता-पिता के पास गया था, वो भी केवल दो दिन के लिए। और आज अविनाश का बेंगलोर में ही अंतिम संस्कार होना था। अविनाश के पिता सोचने लगे कि पता नहीं उनका बेटा किस तरह से एक भयंकर बीमारी की चपेट में आ गया और फिर वो बच नहीं सका। अविनाश की पत्नी चांदनी अविनाश के पिता को एयरपोर्ट पर लेने के लिए आई थी। मुंह पर मास्क, हाथों में दस्ताने, आंखों में आंसू। अविनाश के पिता के मन में बनी अपनी बहू की छवि से वो बिल्कुल ही अलग लग रही थी। अविनाश की पत्नी चांदनी अविनाश के पिता के पैरों पर झुककर प्रणाम करने लगी। ये देखकर अविनाश के पिता किशोर जी का हृदय द्रवित हो गया उस छोटी सी उम्र की लड़की को सफेद कपड़ों में देखकर। लेकिन जैसे ही किशोर जी के कानों में उनकी पत्नी मोहिनी जी की आवाज़ गूंजी तो किशोर जी ने अपना दिल कठोर कर लिया और आगे बढ़ते हुए अपने हाथ पीछे खींच लिए।
चांदनी एक अनाथ लड़की थी। वो अनाथ आश्रम में ही पली बड़ी थी। उसे परिवार के साथ रहने का अनुभव ही नहीं था। अपनी मेहनत के बल पर ही अविनाश के साथ वो कंपनी में नौकरी तक पहुंची थी, जहां चांदनी केवल अविनाश के संपर्क में आई और उन दोनों ने शादी कर ली। चांदनी के अनाथ होने के कारण ही अविनाश और चांदनी ने कोर्ट मैरिज करने का फैसला लिया था। शमशान घाट पर अविनाश का मृत शरीर पड़ा था। बहुत कहने के बाद मेडिकल कर्मियों ने अविनाश के अंतिम दर्शन करवाए थे। ये एक पिता के लिए कितनी विषम परिस्थिति थी। बाप को बेटे का मृत शरीर अग्नि को समर्पित करना था, तो इससे ज्यादा दुर्भाग्य की बात पिता के लिए और कोई हो ही नहीं सकती। अविनाश के पिता सोचने लगे कि बस यहीं तक हमारा बेटे के साथ साथ था। मुखाग्नि देते ही किशोर जी से खड़ा नहीं हुआ गया। उन्हें चक्कर आने लगे तो उनकी बहू चांदनी ने उन्हें संभाला और अपने साथ अपने घर पर ले आई, वरना किशोर जी को तो सीधा एयरपोर्ट पर ही जाना था। किशोर जी ने चांदनी के घर में आराम किया तो उनकी बेचैनी खत्म हो गई। चांदनी ने किशोर जी के लिए खाना बनाया। खाने के बाद किशोर जी अपने बेटे अविनाश का सामान देखने लगे। उन्होंने एक बैग खोला तो उस बैग की एक जेब से एक लिफाफा निकला। वो लिफाफा किशोर जी ने जब चांदनी को दिखाया तो चांदनी को बहुत हैरानी हुई। वो एक पत्र था और वो पत्र चांदनी ने अपने सास ससुर के लिए चार महीने पहले लिखा था। चांदनी के पास अपने सास और ससुर का पता नहीं था, इसीलिए वो पत्र चांदनी ने अविनाश को दिल्ली के घर का पता लिखकर कुरियर करवाने के लिए दिया था। और जब चांदनी ने अविनाश को पूछा तो अविनाश ने कहा कि मैंने वो पत्र भेज दिया है। पत्र देखकर बेचारी चांदनी हैरान परेशान होकर रोने लगी। किशोर जी ने भी दुखी होते हुए चांदनी के सर पर हाथ रखते हुए उसे चुप कराया। जरा सा प्यार मिलते ही चांदनी की हिचकियां बंद गई और वो किशोर जी से लिपट कर जोर जोर से रोने लगी। उसके साथ साथ किशोर जी भी रोने लगे। चांदनी की इजाजत लेकर किशोर जी पत्र पढ़ने लगे, जो कि चांदनी ने हिंदी भाषा में लिखा था, लेकिन उसके भाव किशोर जी के दिल को तार तार कर गए। पत्र में लिखा था कि चांदनी हमारे साथ रहना चाहती है, हमारी बेटी बनकर, और वो हमसे माता पिता का प्यार पाना चाहती थी। लेकिन अविनाश को अपनी माँ के गुस्से से डर लगता था और चांदनी को भी अच्छे से हिंदी बोलनी और लिखनी नहीं आती थी।
और जहाँ पर अविनाश के माता पिता रहते थे वहाँ पर चांदनी के लिए नौकरी की भी समस्या थी। इसीलिए अविनाश चाहता था कि उसके माता पिता बैंगलोर में ही आ जाएं, लेकिन इस बात के लिए अविनाश के माता पिता तैयार नहीं थे। बस इसी पारिवारिक समस्या की वजह से बेचारी चांदनी फंस गई थी। उसने हिम्मत करते हुए अविनाश के माता पिता को पत्र भी लिखा ताकि वो हम तक ये पत्र पहुंचा सके। किशोर जी सोचने लगे कि अगर ये पत्र हम तक पहुंच जाता तो मैं अपनी पत्नी मोहिनी को समझा लेता। और उस पत्र में चांदनी ने ये भी लिखा था कि उसके घर पर संतान का जन्म होने वाला है और ये बात कभी भी अविनाश ने अपने माता पिता को नहीं बताई थी। ऐसी बात नहीं थी कि किशोर जी कोई भावुक व्यक्ति नहीं थे, लेकिन इन सभी बातों को पढ़कर किशोर जी का दिल पिघल गया। किशोर जी अपनी पत्नी मोहिनी को भी जानते थे कि अगर उनकी पत्नी किसी बात पर अड़ जाए तो वो मानती नहीं, क्योंकि उनकी पत्नी भी उनके बेटे की तरह ही जिद्दी है। लेकिन अब पत्र पढ़ने के बाद किशोर जी को लगा कि ये मेरे जिद्दी बनने का समय है। किशोर जी ने चांदनी को उसका सामान पैक करने, नौकरी से रिजाइन करने और उनका टिकट कैंसिल करके दिल्ली के दो टिकट बुक करवाने के लिए कह दिया। और इसके बाद चांदनी के चेहरे पर जो भाव थे उनको शब्दों में बयान करना मुमकिन नहीं। किशोर जी को समझ में आ गया था कि उन्होंने एक बेटा खोकर एक बेटी पा ली थी। साध संगत जी, इन्हें ही तो सच्चे रिश्ते कहा जाता है। रिश्ते केवल वो ही नहीं होते जिनमें आपस में खून का संबंध होता है। कुछ रिश्ते दिल से बनते हैं और सारी जिंदगी ये दिल से बने हुए रिश्ते निभाए जाते हैं। आपको आज की ये साखी कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। फिर मुलाकात होगी आप सभी से एक नई साखी के साथ। साध संगत जी प्यार से कहना धन निरंकार।